अजमेर जिले की सबसे बड़ी ग्राम पंचायत रूपनगढ़ में आज प्रशासन गांव के संग शिविर का आयोजन हुआ। शिविर का जायजा लेने अजमेर जिला परिषद के सी ई ओ डॉक्टर गौरव सैनी भी पहुंचे। डॉक्टर गौरव सैनी ने शिविर प्रभारी भंवरलाल जनांगल, तहसीलदार हरेंद्र मूंड, विकास अधिकारी भगवान अरविंद से शिविर में दी जा रही सेवाओं के बारे में पूछा। शिविर प्रभारी भंवरलाल जनांगल ने शिविर में किए जा रहे कार्यों की जानकारी जिला परिषद सी ई ओ डॉक्टर गौरव सैनी को दी। उन्होंने बताया कि ग्राम पंचायत रूपनगढ़ को भूमि आवंटन किया गया है, साथ ही कई सरकारी कार्यालयों के लिए भी भूमि का आवंटन किया गया है। शिविर में पुष्कर विधायक सुरेश सिंह रावत तथा कांग्रेस नेता हाजी इंसाफ अली भी पहुंचे।
माननीय मुख्यमंत्री जी की जो मंशा है कि गरीब को गणेश मानकर उनकी सेवा की जाए, उनकी कोई समस्याएं हैं वो उनके पास जाकर प्रशासन समस्याओं का समाधान करे। इसी के तहत प्रत्येक ग्राम पंचायत हेडक्वार्टर पर ये कैंप लग रहे हैं और आज रूपनगढ़ में बहुत अच्छा कैंप लगा, लोगों के बहुत अच्छे काम हुए, अभी सी ई ओ साहब भी देखे गए हैं। और मुख्यमंत्री जी के मंशा के अनुरूप जिन जिन लोगों के पट्टे नहीं मिले हैं उन लोगों के ग्राम पंचायत ने पट्टे दिए हैं और दे भी रहे हैं। अभी मैं कायड़ भी जाके आया हूँ, वहाँ पे पचास बीघा जमीन आबादी के अलॉट हुई है, पट्टे दे के आए हैं। यहाँ पे करीब अस्सी बीघा, साठ बीघा, साठ बीघा जमीन सरकार ने अलॉट की है ग्राम पंचायत के लिए। तो ये सरकार की बहुत बड़ी महती योजना है कि गरीब आदमी को जो जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं है, जमीन नहीं है, उनको भी जमीन देके, उनको प्लॉट देके और उनके पट्टे दिए जाएं, जिससे कि वो पट्टों पट्टों से अपना काम कर सके। और दूसरे विभागों के भी काम यहाँ हो रहे हैं। सारे विभाग एक ही जगह एक ही छत के नीचे रहकर और यहाँ काम कर रहे हैं। और मैं धन्यवाद दूंगा एस डी एम साहब को कि पूरे इलाके में जहाँ जहाँ भी कैंप लगे हैं इनके सभी साथियों ने बहुत अच्छा काम किया। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है, अभी मैं वहाँ मुझे कायड़ के कैंप में मालूम पड़ा कि पूरे राजस्थान में पुष्कर विधानसभा में जो पट्टे बंटे हैं वो अभी वर्तमान में पूरे राजस्थान में पुष्कर विधानसभा एक नंबर पे है।
रूपनगढ़ में आयोजित शिविर में कई दिव्यांग भी पहुंचे। शिविर प्रभारी ने दिव्यांगों का रजिस्ट्रेशन कर उन्हें तुरंत उपकरण उपलब्ध करवाए। तीन विकलांगों को जहां ट्राईसाइकिल दी गई, वहीं एक व्यक्ति को सुनने की मशीन भी निःशुल्क प्रदान की गई।
मैं राजस्थान सरकार के मुख्यमंत्री आदरणीय अशोक जी गहलोत साहब और उनको हमारे जिला कलेक्टर महोदय प्रकाश जी पुरोहित साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा। उन्होंने रूपनगढ़ के लिए जो ऐसा भूमिहीन है, अस्सी बीघा जमीन ग्राम पंचायत रूपनगढ़ को उन्होंने आवंटन की। पहले राजस्थान सरकार के पास फाइल जाती थी, तो राजस्थान सरकार से ही फाइल हमारी नामांकन के लिए आवंटन होकर आई। उसमें म्यूटेशन हमारे तहसीलदार महोदय ने खोला। मैं आदरणीय हमारे एस डी एम साहब, तहसीलदार और यहाँ के पटवारी जी, ओके साहब, गिरदावर साहब, सभी का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने बहुत ही दिलचस्पी लगा के मतलब ये काम किया। उन्होंने जो प्रस्ताव बनाए, उन्होंने पॉजिटिव प्रस्ताव रखे, किसी भी प्रस्ताव में उन्होंने कोई अड़ंगा नहीं लगाया और पूरे प्रस्तावों को अपनी सहमति देते हुए उन्होंने आगे भेजा। इसके कारण ही ये भूमि आवंटन हो सकी। और रूपनगढ़ के अंदर कृषि मंडी के लिए भी पच्चीस बीघा जमीन आवंटन हुई है। रूपनगढ़ पुलिस थाने के लिए भी बारह बीघा जमीन हाईवे के ऊपर आवंटन हुई है। और रूपनगढ़ बालिका विद्यालय के लिए जो कस्बे में संचालित है उसके लिए पाँच बीघा जमीन खेल मैदान के पास आवंटन हुई है। और हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जी नसीम अख्तर जी के प्रयासों द्वारा रूपनगढ़ में मॉडर्न स्कूल खोली गई है, उसके लिए भी दस बीघा जमीन हमारे एस डी एम साहब ने हमें आवंटन कर दी गई है। इस पंचायत बोर्ड का धन्यवाद देना चाहता हूँ। पंचायत बोर्ड के सदस्यों ने खूब मन लगा के पूरे सहयोग की भावना से हमारे पटवारी जी ने, गिरदावर साहब ने, टोटल जो रूपनगढ़ के प्रशासन अधिकारी हैं उन्होंने पूरा सहयोग किया, जब जब जाके ये संभव हो पाया। हम अभी हम हमने अस्सी पट्टे जो भूमिहीन लोग हैं, जिनके पास रहने की जमीन नहीं है, जो झोपड़पट्टी में रह रहे हैं और चरागाह में बसे हुए हैं, उनको मैं हम अन्यंत्र शिफ्ट कर रहे हैं और उनको हमने पट्टे दिए हैं। और आने वाले समय में पच्चीस तारीख को मेगा कैंप आ रहा है, तो हमने लक्ष्य रखा कि ढाई सौ लोगों को जो भूमिहीन है उनके लिए हमने कमेटी गठित कर दी है। हमारी कमेटी पूरे गांव में सर्वे करेगी कि भाई कौन कौन लोग भूमिहीन है, वास्तविकता किसको जरूरत है, उन लोगों को विकलांग, दिव्यांग, विधवा, S C, S T, minority, O B C सभी लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी और सबको पट्टे आवंटन, निःशुल्क आवंटन किए जाएंगे। और एक सौ सत्तावन में जो पुराने मकान के पट्टे बने हुए हैं, पूर्व में दो सौ रुपये की उसकी रसीद के बनाते थे राज्य सरकार ने, उसमें भी रियायत देते हुए सौ रुपये में ही पट्टे दिए हमने, जो आज हमने तकरीबन पौने दो सौ से दो सौ पट्टे आज हमने वितरित कर दिए हैं। इस
शिविर प्रभारी भंवरलाल जनांगल ने बताया कि ग्राम पंचायत स्तर पर आयोजित शिविर में तेईस से अधिक विभागों ने अपनी सेवाएं दी। इस दौरान राजस्व प्रकरणों के तहत छब्बीस बंटवारे, दो सौ पैंतीस पट्टों का आवंटन, पाँच सौ एक नामांतरण व सत्रह भूमि आवंटन के प्रस्तावों को स्वीकृति दी गई। ग्राम पंचायत रूपनगढ़ को अस्सी बीघा भूमि का आवंटन किया गया। कृषि भूमि के लिए पच्चीस बीघा, पुलिस थाने के लिए बारह बीघा, बालिका विद्यालय हेतु पाँच बीघा, कस्तूरबा आवासीय विद्यालय हेतु दस बीघा भूमि का आवंटन किया गया। शिविर में विधायक सुरेश सिंह रावत, कांग्रेस नेता हाजी इंसाफ अली, पनेर सरपंच संजू देवी, भंवरलाल बिजानिया, जाजोदा सरपंच मनबर देवी, कोटड़ी सरपंच प्रेम देवी, जिला परिषद सदस्य सुमन कंवर, जितेंद्र सिंह राठौड़, पूर्व जिला परिषद सदस्य नंदाराम मोंड व शिवराज डोडवाड़िया, पिंगलो सरपंच के साथ त्योद व थल सरपंच भी मौजूद रहे।
आज प्रशासन गांव संघ अभियान के तहत रूपनगढ़ उपखंड के ग्राम पंचायत रूपनगढ़ में कैंप आयोजन किया गया। यहाँ प्रातः साढ़े नौ बजे से ही पूर्ण व्यवस्था कर ली गई। सारे विभाग करीबन तेईस विभाग जो हैं वो उसके कर्मचारी अधिकारी सब आ गए और आम जनता का काफ़ी अच्छा रुझान रहा। करीबन पंद्रह सौ लोग आज कैंप से कैंप में शरीक हुए और इनमें से सभी का कुछ ना कुछ काम था जो सभी का काम मौके पर ही निस्तारित किया गया। सबसे अच्छी बात यह रही कि आज यहाँ किसी तरह की कोई आवेदन को लेकर किसी तरह कोई विसंगति नहीं पैदा हुई और पट्टे बांटे गए। पट्टे जो हैं आज दो सौ पचपन पट्टे बांटे गए हैं। इसी के साथ ही छब्बीस बंटवारे करे हैं। म्यूटेशन जो है वो पाँच सौ करे हैं, जो आज एक कैंप में सब सर्वाधिक म्यूटेशन करे हैं। रास्ते के दस प्रकरण भी किए हैं। इसके साथ ही सरकारी ज़मीनों के आवंटन प्रस्ताव थे, वो सत्रह आवंटन प्रस्ताव करे हैं। इसके अलावा पट्टों के लिए जो अभी जो आज ही एप्लीकेशन आई है, उन एप्लीकेशन में नियमानुसार आगामी पंद्रह दिन में पंद्रह से बीस दिन में कार्रवाई की जाकर उनको पट्टे वितरित कर दिए जाएंगे। इसके साथ दिव्यांगों लोगों को भी तीन ट्राई साइकिल श्रवण यंत्र भी उपलब्ध कराया गया। इन इन कैंपों के माध्यम से पब्लिक को सौ प्रतिशत लाभ मिल रहा है और ऐसी योजनाएं सरकार द्वारा जो चलाई जा रही है, ये हंड्रेड परसेंट जनता के हित में है।